Hello everyone, welcome to Quant Study. मैं आपको JKSSB class IV की recruitment के लिए जीए का पार्ट कवर करवा रही हूँ। आपके अभी तक नाइन्टी परसेंट सिलेबस ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। INDIAN HISTORY में भी आपका एंशिएंट हिस्ट्री और मिडिवल हिस्ट्री कंप्लीट हो चुका है। अब आपका MODERN HISTORY चल रहा है and this is second lecture of your MODERN HISTORY. अगर आपको ये सारे लेक्चर्स देखने हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको JKSSB class IV के GENERAL AWARENESS की प्लेलिस्ट प्रोवाइड हुई हुई है, उसे जाकर आप देख सकते हैं। उसमें GENERAL AWARENESS से रिलेटेड सारे सब्जेक्ट्स की वीडियोस अवेलेबल हैं। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर अभी तक आपने हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स को नहीं ज्वाइन कर रखा है तो आप वो भी कर लीजिए, क्योंकि हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर आपको चैनल की अपडेट्स मिलती रहती हैं। INSTAGRAM पर आपको क्विक जी के बाइट्स और कुछ जो लेटेस्ट न्यूज़ है रिलेटेड टू सम recruitment वो हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं। और TELEGRAM पे वी मेक श्योर कि आपके क्विजेज़ लिए जाएं time टू time, ताकि आपकी प्रिपरेशन जो है वो इन टच रहे और आपका रिविजन भी चलता रहे साथ साथ में। सो लेट्स सी, आज हम MODERN HISTORY में आ, मैंने आपको लास्ट बताया था लेटर मुगल्स और मराठास के बारे में कि कैसे आहिस्ता आहिस्ता मुग़ल एम्पायर जो था वो वीकन हो गया और मराठास ने कैसे, मतलब मराठा एम्पायर में क्या-क्या चेंजेस आई विद time और मुगल्स के साथ उनके कैसे रिलेशंस थे। आहिस्ता आहिस्ता मुगल्स के time पर ही आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि फॉरेनर्स, यूरोपियंस भी आना शुरू हो गए थे। तो हमारे इंडिया में जो सबसे पहले जो फॉरेनर्स थे जो ट्रेडिंग के लिए आए थे, दे वर पोर्चुगीज़। ठीक है, वास्को डी गामा ने रूट ढूंढा था, सी रूट, जो जिसे केप रूट भी बोला जाता है, और वो इंडिया में लैंड किए थे by the port of Calicut, और वहीं पे पोर्चुगीज़ ने अपना बिजनेस शुरू किया था। मेनली कैलिकट से ही इनका बिजनेस शुरू हुआ था। लेटर ऑन इन्होंने अपनी कैपिटल को गोवा शिफ्ट कर दिया था। फर्स्ट गवर्नर जो थे Portuguese governor, he was Alfonso de Albuquerque. ठीक है, उसके बाद आए डच। डच जो थे उन्होंने भी ये सूरत और मसूलीपट्टनम वाली साइड पर अपना जो ट्रेडिंग थी वो शुरू की थी। And side by side Britishers भी आए थे इंडिया में, और इन्होंने अपनी जो ट्रेडिंग थी वो कहाँ से शुरू की थी? बंगाल से। And then came French at the end. तो फ्रेंच ने जो थी, फ्रेंच स्टार्टेड देयर बिजनेस और ट्रेडिंग वाया सूरत। तो ये सब मतलब पोर्चुगीज़ का जो था वो मेजर जो ट्रेडिंग सेंटर था वो कैलिकट था। लेटर ऑन डच ने उन्हें ओवर पार कर लिया था। फिर ब्रिटिशर्स का जो ट्रेडिंग सेंटर था वो बंगाल था और फ्रेंच का ट्रेडिंग सेंटर जो था वो सूरत था। बट आप ऐसा ऐसा देखेंगे कि इन पावर्स को भी ये क्या करेंगे, इनकी ट्रेड पावर्स भी बढ़ाने के लिए आपस में इनकी वॉर्स होंगी and finally Britishers will be the one जिनकी ट्रेडिंग जो है वो सबसे ज़्यादा रहेगी इंडिया में। देन ब्रिटिशर्स जब आए, इन्हें क्वीन ऑफ इंग्लैंड से एक चार्टर प्रोवाइड हुआ था 1600 में कि इनको राइट मिल गया था ईस्ट में ट्रेड करने का और इन द अर्ली सेवनटीन सेंचुरी ये लोग इंडिया आ गए थे ट्रेड करने के लिए। अगर कभी क्वेश्चन आए कि पहले ब्रिटिशर कौन थे जो इंडिया में आए थे ट्रेडिंग की परमिशन लेने के लिए, तो ही वॉज कैप्टन हॉकिंग्स। तो ये आए थे जहांगीर के कोर्ट में और जहांगीर के कोर्ट में ही दूसरे जो आए थे ही वॉज सर थॉमस रो। तो इसे याद रखने का एक ट्रिक मैं बता सकती हूँ आपको। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं कि जहांगीर अपनी वाइफ के लिए हॉकिंग्स का कुकर लाए और वो टूट गया तो वो बहुत रोई। तो इससे आपको पता चलेगा कि कैप्टन हॉकिंग्स आए थे और सर थॉमस रो उनके बाद आए थे जहांगीर से परमिशन लेने के लिए। कैप्टन हॉकिंग्स ने क्या किया था, फैक्ट्री बिल्ड करने के लिए परमिशन ली थी और सर थॉमस रो जो थे उन्होंने परमिशन ली थी कि अब वो और जो डिफरेंट पार्ट्स हैं एम्पायर के वहाँ पर भी फैक्ट्रीज इस्टेब्लिश कर सकें और ट्रेड कर सकें। ठीक है, फिर आहिस्ता आहिस्ता जब इनकी जो एक अलायंस थी वो मुगल्स के साथ होगी तो इनके ट्रेड से पता चला कि दे आर हाईली प्रॉफिटेबल, क्योंकि ऑफ कोर्स इनके जो जितना भी प्रोडक्ट्स थे वो सब मशीन मशीनरी चीप प्रोडक्ट्स थे, तो इनमें प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज़्यादा होता था। तो ऐसा आहिस्ता they build up a relationship with the rulers और ये कंसेशन मांगते गए रूलर्स से, और फाइनली इन्हें रॉयल फरमान मिल गया एक, जिससे इन्हें बोल दिया गया कि आप ट्रेड कर सकते हैं ड्यूटी फ्री। ओके, अब इनिशियल ईयर्स में तो इनका सेंटर जो था वो बंगाल ही था, बट आहिस्ता आहिस्ता ये अपनी जो ट्रेडिंग ट्रेड है उसे भी ये बढ़ाएंगे। कैसे वो मैं आगे बताऊंगी आपको। तो फिर क्या हुआ कि क्योंकि आपको याद होगा कि जब लेटर मुगल्स का time था तो मुगल्स के time पर ही आ, क्योंकि मुगल्स की पावर जो थी वो कम होती गई, तो जो इंडिपेंडेंट रूलर्स थे उन्होंने अपने अपने एरियाज़ को इंडिपेंडेंट कर लिया था मुगल सल्तनत से। तो उन्हीं में से एक जो एरिया था दैट वाज बंगाल। ठीक है, तो बंगाल में जब बंगाल के नवाब जो थे Sirajuddaula, he was not liking the policies of Britishers, क्योंकि ब्रिटिशर्स परमिशन किसी चीज़ की लेते थे and they use to break a lot of laws. तो इन्होंने बोला कंपनी को कि आप फोर्टिफिकेशन बंद कर दीजिए बंगाल में, हमारे पॉलिटिकल अफेयर्स में भी इन्वॉल्वमेंट बंद कर दीजिए, और एम्प्लॉयज़ को बोला कि आपको ड्यूटी पे अप करनी पड़ेगी।
इन सब डिमांड्स को कंपनी ने रिफ्यूज़ किया तो गुस्से में आकर नवाब ने इनकी जो ब्रिटिश कंपनी थी उनके ऑफिशियल्स को कैद कर लिया, उन्हें बंदी बना लिया। तो इस वजह से फिर हुई battle of Plassey. This is the first battle that was ever fought against Britishers in India. ठीक है, तो बैटल ऑफ प्लासी हुई थी 1757 में। It was fought between Siraj-ud-Daulah and Robert Clive. Robert Clive जो थे वो इंडिया में आए थे as a civil servant, but later on due to battle of Plassey he became the first governor general of India. ठीक है, फिर उसके बाद इन्होंने uh, कुछ पपेट रूलर्स रखे, बट इन्हें पता चल गया कि नहीं, uh, ऐसे ये एडमिनिस्ट्रेशन को कंट्रोल नहीं कर पाएँगे, तो later on they took up the administration of Bengal themselves. ठीक है, तो उन्हीं पपेट रूलर्स में से एक थे मीर कासिम। ठीक है, जो अब पता तो था ही कि ब्रिटिशर्स की वजह से वो थ्रोन पे बैठे हुए हैं, तो ब्रिटिशर्स की सारी बातें उन्हें माननी पड़ रही थी, बट एक लिमिट होती है ना हर एक चीज़ की, हर एक परमिशन देने की या किसी के कंसेशंस को मानने की। तो मीर कासिम जो थे, जो बंगाल के रूलर बने आफ्टर सिराजुद्दौला, बीच में मीर जाफ़र भी आए थे, तो मीर कासिम जो थे उन्हें ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट लड़ना पड़ा। तो ही न्यू कि he is not powerful enough कि वो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट लड़ पाएँ, तो he took the help of Shuja-ud-Daula जो अवध के थे, और शाह आलम टू जो मुग़ल रूलर थे। इन तीनों ने मिल के बैटल ऑफ बक्सर लड़ी थी 1764 में अगेंस्ट ब्रिटिशर्स। ठीक है, और ये किसके साथ लड़ी थी? मेजर हेक्टर मुनरो के साथ, और ये भी ये बैटल हार गए। और उसके बाद ही फिर ब्रिटिशर्स ने डिसाइड किया कि अब बंगाल को हम खुद ही संभालेंगे। ठीक है, तो इसी दौरान अलग अलग जगह पर ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट, ब्रिटिशर्स की पॉलिसीज़ के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा रोष था लोग जो रूलर्स थे उनमें। उन्हीं में से एक थे हैदर अली। तो हैदर अली ने भी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट रिवोल्ट किया, वॉर की। तो इन्होंने चार मेजर वॉर्स लड़ी हैं ब्रिटिशर्स के साथ। फर्स्ट एंग्लो मैसूर वॉर जो हुई थी वो it ended with treaty of Madras. Second Anglo Mysore war में, वॉर को लड़ते लड़ते हैदर अली की डेथ हो गई and Tipu Sultan continued this war later on. और ये वॉर जो है वो एंड हुई थी with treaty of Mangalore. Third Anglo Mysore war जो हुई थी वो it ended with treaty of Seringapatam. और फिर फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर जो थी वो फाइनली जो थे वो टीपू सुल्तान जो थे उन, उनकी डेथ हो गई। और इसी के साथ जो मैसूर में रिवोल्ट था अगेंस्ट ब्रिटिशर्स वो ख़त्म हो गया। एंड एक चीज़ आपको और याद रखनी है क्या, कि जो ये जो मैसूर रूलर्स थे they were very good allies of French. तो फ्रेंच, अ, ने इनकी बहुत हेल्प की थी आर्मी मॉडर्नाइज करने में, किसकी, जो मैसूर रूलर्स थे उनकी। यहीं पर मैं आपको एक और चीज़ बता देती हूँ कि इन्हीं, अ, एंग्लो मैसूर वॉर्स से पहले सेवनटीन सिक्सटीज़ में ही वन मोर थिंग हैपेंड। क्यों फ्रेंच ने मदद की मैसूर रूलर्स की? क्योंकि कर्नाटिक वॉर्स हुई थी। कर्नाटिक वॉर्स जो थी वो कर्नाटिक वॉर्स क्या थी? These were wars between Britishers and French, French army, ठीक है। तो तीन कितनी हुई थी? तीन मेजर वॉर्स हुई थी and the third war ended with treaty of Paris, जिसमें, जिसमें, अ, बोल दिया गया था कि अब जो फ्रेंच हैं वो फोर्टिफिकेशन नहीं कर सकते हैं इंडिया में अब और ज़्यादा, ठीक है। तो दीज वर दी वॉर्स। और उसके बाद of course they were also against Britishers then, और इन्होंने मैसूर रूलर्स की हेल्प की to fight against Britishers, but at the end ये बैटल्स जो थी ये फ्रूटफुल नहीं हो पाई। इन्हीं के साथ मराठास जो थे they were also against Britisher policies, ठीक है। वो भी देख रहे थे कि ब्रिटिशर्स जो है वो ऑप्रेस कर रहे हैं इंडिया में आके, ये सिर्फ ट्रेड करने आए थे बट, uh, ऐसा ऐसा एडमिनिस्ट्रेशन में एंटर कर रहे हैं। तो they also fought three wars with Britishers. First Anglo Maratha war जो थी it ended with treaty of Salbai. Second Anglo Maratha war में डिसाइसिव ब्रिटिश विक्ट्री हुई थी, बट अगेन इन्होंने एक और बार धावा बोला। थर्ड एंग्लो मराठा वॉर हुई एंड इसके साथ ही मराठास का जो किंगडम था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया थर्ड एंग्लो मराठा वॉर के साथ, ठीक है। तो, अ, देन इसी से पता चल रहा है कि कैसे ब्रिटिशर्स ने ट्रेडिंग से अपना, अ, जो अरेना था वो वाइडन किया and now they were entered into the administration also, ठीक है। अब इतना कुछ हो रहा था तो ऑफ कोर्स, अ, बाकी जगहों पे भी इन्होंने बहुत सारी पॉलिसीज़ ले आए थे, जैसे सब्सिडरी अलायंस इनका चल रहा था, अ, ठीक है, सब्सिडरी अलायंस जिसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगी, ठीक है। सब्सिडरी अलायंस था इनका जिससे इन्होंने कंपल्सरी कर दिया हुआ था जो भी रूलर्स थे उनके आर्मी में ब्रिट-, ब्रिटिश आर्मी को रखने के लिए। और, अ, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स था जिससे कोई भी रूलर जो थे अगर उनका जो नेचुरल, अ, आगे नहीं है हायर तो फिर ब्रिटिशर्स क्या करते थे उनके किंगडम को हड़प लेते थे। तो इन्हीं सब पॉलिसीज़ से बहुत सारे रूलर्स जो थे वो ब्रिटिशर्स धोखाधड़ी से भी उनके किंगडम्स को हड़प लेते थे। उन्हीं में से एक था अवध, जो कि बहुत उस time पे प्रोमिनेंट, अ, जो था किंगडम माना जाता था और उसे सब्सिडरी अलायंस के अंदर इन्होंने हड़प लिया। तो इन सब चीज़ों से क्या हुआ, अलग अलग इंडिया के जोन्स में ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जो रोष था, जो डिसकंटेंटमेंट थी, वो सब मिल गई and everybody as a unified as a unified entity वो लड़े अगेंस्ट ब्रिटिशर्स अलग अलग जगह से, ठीक है। तो that revolt is known as revolt of 1857। V D Savarkar ने अपनी बुक में, जो कि बुक का नाम है इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, उस बुक में रिवॉल्ट ऑफ 1857 को फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बताया हुआ है, ठीक है। तो अब कॉजेज़ क्या थे मैंने आपको बताया है थोड़ा बहुत, but still pathetic socio economic conditions, क्योंकि इन्होंने अपनी जो मार्केट ट्रेड था वो यहाँ पर ले आए थे, एडमिनिस्ट्रेशन में भी एंटर हो गए थे, तो ऑफकोर्स ये इन्होंने इंडियंस को लुक डाउन, आई मीन कि ये इंडियंस को बहुत ही बुरी तरह से ट्रीट करते थे, तो उसकी वजह से सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन थी वो बहुत पैथेटिक हो गई थी। इन्होंने बहुत सारी चीज़ों में लैंड रेवेन्यूज़ में प्रॉब्लम्स होना शुरू हो गई थी, क्योंकि इन्होंने बहुत ज़्यादा टैक्सेशन लगा दी थी लैंड रेवेन्यूज़ में, और इन्होंने ज़मींदार को भी ऑप्रेस करना शुरू कर दिया था। ज़मींदार भी इनसे दुखी थे क्योंकि इन्होंने ज़मींदार को बहुत ज़्यादा रेंट बताना शुरू कर दिया था फॉर देयर लैंड्स। ज़मींदार जो थे वो इनके रेंट की वजह से आगे जो इनके पीजेंट्स वगैरह थे उन पे उनको ऑप्रेस करते थे, ठीक है। इकोनॉमी डिस्ट्रॉय हो गई थी क्योंकि जब इनको ट्रेड की परमिशन मिल गई तो इन्होंने चीपर गुड्स लाना शुरू कर दिए मार्केट में, और इंडियन मार्केट जो थी वो बिल्कुल ही काइंड ऑफ ख़त्म हो गई after they introduce their cheaper products जो कि मशीन से बने होते थे। लोअर पोजीशंस इंडियंस को इन्होंने देना शुरू की एडमिनिस्ट्रेशन में, तो इंडियंस वर बेसिकली बहुत क्लास फोर आप मान लीजिए कि मतलब जो बिल्कुल ही क्लर्क लेवल पे थे वो सब इंडियंस होते थे, और इनको जो एडमिनिस्ट्रेशन में इनकी ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं थी। डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स भी आ गया था, ये मैंने आपको बताया। एनेक्सेशन ऑफ अवध का भी बता दिया। पुलिस और जुडिशरी थी वो भी बायस थी, वो भी इंडियंस के फेवर में कभी नहीं आ, मतलब खड़े होते थे, वो मोस्टली इंडियंस को ऑप्रेस ही करते थे एंड गलत जो गलत चीज़ों पर भी इंडियंस को अरेस्ट कर लिया जाता था। क्रिश्चियन मिशनरीज भी आ गई थी वहाँ। उस टाइम पर एक प्रचलन चल रहा था कि मोस्टली जो थे लोगों को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करने की ट्राई की जा रही थी, तो Indians were also against this culture. Education system introduce हुआ था, बट क्योंकि एजुकेशन सिस्टम में इंग्लिश जो था उसे प्रमोट किया जा रहा था, तो इंडियंस को लग रहा था कि this is also a way जिससे ये हमारे बच्चों को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करेंगे। और सिपॉइज के साथ भी डिस्क्रिमिनेशन थी, रिलीजियस उनके वो अपनी रिलीजियस जो कल्चर्स थे वो नहीं मानने दिए जा रहे थे। बियर्ड जिनके रिलीजन में रखनी होती है या टर्बन रखना होता है, they were not allowed to have any such kind in army. और इसी के साथ साथ क्योंकि जब इंडियंस को पता चला कि ये जो सिपॉयज थे, इन्हें पता चला कि जो ये कारतूस हैं, जो ये गोली में भरते हैं बारूद, वो बीफ से बनाया जाता है जिसे ये मुंह से खोलते हैं, that actually raised anger amongst them. और इसी की वजह से सबसे पहले सिपोय म्यूटनी हुई जो शुरू की मंगल पांडे ने, एंड आहिस्ता आहिस्ता ये जो सिपोय म्यूटनी थी जो बैरकपुर में शुरू हुई थी वो पूरे देश में फैल गई और रिवॉल्ट ऑफ 1857 हैपेंड। अब लीडर्स कौन कौन थे? दिल्ली से थे बहादुर शाह जफ़र जो कि मुगल एम्परर थे, बट इनकी रियल कमांड किसने संभाली हुई थी? बख्त खान ने, जो कि बरेली यूनिट के आर्मी, जो बरेली आर्मी यूनिट थी उसके हेड थे। कानपुर में नाना साहेब, कानपुर से नाना साहेब लड़ रहे थे विद तांत्या टोपे और अजीमुल्ला। लखनऊ से बेगम हजरत महल लड़ रही थी अवध की। बरेली से खान बहादुर खान, बिहार से कुंवर सिंह जो कि जगदीशपुर के ज़मींदार थे, झांसी से रानी लक्ष्मीबाई और इलाहाबाद से लियाकत अली। ठीक है, अब हुआ क्या, रिवोल्ट हुई, ऑफ कोर्स वो सक्सेसफुल नहीं गई रिवोल्ट, बट कुछ तो एक सो द ब्रिटिश पार्लियामेंट, अब क्या हुआ कि रिवोल्ट तो हो गया बट उसका सक्सेसफुल नहीं हुआ रिवोल्ट, हर जगह से ब्रिटिशर्स, ब्रिटिशर आर्मी जीत गई, बट एक चीज़ पता चल गई कि इंडिया में बहुत ज़्यादा डिसकंटेंटमेंट है ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। तो अगर ब्रिटिशर्स को यहाँ पर कंटिन्यू करनी है अपनी ट्रेडिंग, एडमिनिस्ट्रेशन में रहना है, तो they have to, have to be in sync with Indians, उनको कुछ ना कुछ तो उन्हें uh, देना पड़ेगा, otherwise they will be thrown out of the country. तो रिवॉल्ट के बाद क्या हुआ, ब्रिटिश पार्लियामेंट ने डिसाइड किया कि अब से ईस्ट इंडिया कंपनी की पावर्स जो हैं वो ब्रिटिश क्राउन को दे दी जाएंगी। रूलर्स जो थे उन्हें इंश्योर किया गया कि अब से उनकी टेरिटरी जो है वो नहीं हड़पी जाएगी। ठीक है, इंडियन सोल्जर्स की जो प्रपोर्शन है उसे कम करने का फैसला किया गया आर्मी में, और यूरोपियन सोल्जर्स को बढ़ाने का फैसला किया गया। और जो भी इंडियंस के कस्टमरी रिलीजियस प्रैक्टिसेस हैं उन्हें रिस्पेक्ट करने की डिसीजन लिया गया। इसी के साथ जो लैंडलॉर्ड्स और ज़मींदार who were against Britishers policies, उन्हें भी एश्योर किया गया कि अब से जो पॉलिसीज़ बनाई जाएंगी that will ensure protection of landlords and zamindars. तो इसी के साथ uh, आपका रिवोल्ट ऑफ 1857 uh, कैसे हुआ, क्या हुआ, उसके क्या आफ्टर इफ़ेक्ट्स थे वो आप देख चुके हैं। आज मैं आपके लिए कोई क्वेश्चंस नहीं लाई हूँ क्योंकि I am very disappointed with you all. मैंने लास्ट वीडियो में आपको कुछ क्वेश्चंस दिए थे MODERN HISTORY से रिलेटेड, And only a few of you, बहुत ही कम आप में से आ, उनके आंसर्स कर पाए, जबकि उन सबके आंसर्स जो थे वो वीडियो में ही छुपे हुए थे। You just had to write them in the comment section. So I I just have one way to connect with you all, that is through comment sections. And अगर आप वहाँ पर मेरे सवालों के जवाब नहीं देंगे तो I will not be able to know कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है, आपको लेक्चर समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सो आई हैव डिसाइडेड कि आज आपको कोई क्वेश्चंस नहीं दिए जाएंगे। आप इस लेक्चर को पढ़िए, अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए, अगर कोई सजेशंस हैं तो कमेंट्स में बता दीजिएगा। Till then, thank you. I will come up with next video on Monday, and uh, uh, in that video I'll be teaching you uh, the important governor generals of India, जो 1857 तक गवर्नर जनरल्स थे और उन्होंने क्या-क्या चेंजेस लाई थी इंडिया में। Okay, so with that I complete my lecture. Thank you so much.